स्भूत से अब को सबसें पर ayam go scraat चाहूंगा कि आज मैं यहां पर आया हुँ सबसेया पहली परा टीर्ड के बंच्वे खाड़ा हूं तो धन्यवाद टीर्डी जो कि मुझंगे मुझे मॉका दिया यहां पर बोलने का चाहूंगा तो मैं सबसे पहले हम सुरू करते हैं अपने बच्पन से तो बच्पन जो हमको मिला वो हमारी मा की होजा से मिला तो मा के लिए सबसे पहले एक जोड़दार तालिया होने चाहेंगी कि घर में गुस्ते ही सबसे पहला गोर्डन वर्ड कि घर में गुस्ते ही सबसे पहला गोर्डन वर्ड वो हर एक बच्चे और हर एक बेटी के मुँसे निकलता है कि मा तुम कहां हो कि मा के लिए एक लाइन बोलना चाहूंगा मा ने प्यार से उठाया तब जाकर आसमान आया है मा हो गई हमारा बच्पन हो गया बच्पन की सुरुआ जब करते हैं हम लोग तो बच्पन की कुछ लाइने हैं तो उसको मैं सुनाना चाहूंगा जो कि मैंने खुद लिखी है तो खबर नाथी सुबह की न शाम का ठिकाना था खबर नाथी शुबह की न शाम का ठिकाना था चाहत चांद को पाने की थी पर दिल तितली का दिवाना था कि दिल तितली का दिवाना था एक बच्पन का जमाना था खुशियों का खजाना था ठककर आना स्कूल से पर खेलने भी जाना था रोने की ना थी कोई वजा ना हसने का कोई बहाना था मा की कहानी थी परियों का फसाना था बारिस में कागच की नाव थी हर मौसम सुहाना था क्यों हो गए हम इतने बड़े इससे अच्छा तो बच्पन का जमाना था बच्पन की सायरी खतम करने के बाद अब मैं यहां पर आए हुए सबी लोगों को बताना चाहता हूँ कि मैं तो उत्तर प्रदेश से ही हूँ और उत्तर प्रदेश के एक राइब रिली जिले से हूँ आप सब कहां से हैं उत्तर प्रदेश से ही कि बाहर से सब उत्तर प्रदेश से तो उत्तर प्रदेश के लिए सबसे पहले मैं एक साहरी सुनाना चाहूंगा जो कि एटिट्यूट से रिलेटेड है कि तुम हलके में ले रहे हो कि तुम हलके में रे रहे हो उत्तर प्रदेश की कहानी को कि तुम हलके में ले रहे हो उत्तर प्रदेश की कहानी को एक जटके में खतम कर दें कि तुम्हारी भरी जवानी को अब उत्तर प्रदेश भी हो गया अब हम चलते हैं थोड़ा सा महुबबत की तरफ तो महबत के लिए एक लाइन सुनाना चाहूंगा कि महबत से रिलेटेट नहीं है तो इसको गुरूर मान ले या अदाएं यार कि इसको गुरूर मान ले या अदाएं यार बात चीत के सारे सलीखे बदल गए कि बात चीत के सारे सलीखे बदल गए और उनको जिस दिन से बताया था कि सबसे खास हो तुम यार उस दिन से उनके सारे तौर तरीके बदल गए उस दिन से उनके सारे तौर तरीके बदल गए कि गिराया था जिनोंने गिराया था जिनोंने वो आज उठाने को मजबूर है कि ठुकराया था जिनोंने आज वो अपनाने को मजबूर है और दूसरे साहरी मैं अपने देश के लिए भी सुनाना चाहूंगा क्योंकि हमारा देश हमारी जान है और देश पे मर मिटने के लिए हर एक नौजवान तैयार है तो भारत माता की महबबत में खुद को कुर्बान कर बैठेंगे मरेंगे अपने वतन की मिट्टे के लिए चाहे मौत से सर्थ लगा बैठेंगे और दूसरी लाइन में सुनाना चाहूंगा हमारे एक भाई हैं दिव्यांज भाई तो उनको मैं डेडिकेट करना चाहता हूँ ये लाइन उन्होंने लिखके मुझे कल रात में ही मैसेच किया था कि अगर तुम कल जा रहे हो तो बेस्ट आफ लक और जाकर की लाइन सुनाना जरूर मैंने का छीक है भाई अब जाओंगा तु सुनाओंगा जरूर कि मैं सुनाना चाहूंगा हर पल हर लमहा खुद को मारा करते हैं हर पल हर लमहा खुद को मारा करते हैं जब तुमको याद दोबारा करते हैं हम आशिक हैं हमें जीने की फुरसत कहां हम आशिक हैं हमें जीने की फुरसत कहां बस मौत के इंतजार में दिन गुजारा करते हैं मुझे दरिया बनाओ कि मुझे दरिया बनाओ की सबकी प्यास मिटे हमें तो होश नहीं पर तुम्हें क्या लगता है क्या हम अब फिक्र तुम्हारा नहीं करते एक अभी नौजवान जो लड़के आ रहा हैं धीरे धीरे बड़े हो रहा है तो उनके उपर एक पनी शायरी थी जो कि सिद्दू सर की याद में थी कि आज कलके लड़के कहते हैं कि सरकारता साड़ी अपनी है सालों कम से कम वोटर आईडी कार्ट तो पहले बनवा लेते कि तुम्हारी महबत में ये दिल ऐसा खो जाता है तुम्हारी महबत में ये दिल ऐसा खो जाता है जैसे गड़ती क्लास में बच्चा सो जाता है तैंक यू सबको झाल झाल